कि नमस्कार क्रांतकारी खवर में आपका स्वागत है मैं रुप्किसो राजपूतर आई ले चलते हैं उत्तर प्रदिस के जनपत अलीगड में हमेशा सुर्खियों में बने रहने वाले ब्रेश्टाचार बुरुदी सेना के राश्ट्री अध्यक्टेसद्धी ने अस्टेलि अर्श्रिया और भारत के बीच जो फाइनल मैच हुआ था मोधी स्टेडियम में जिसमें भारत को हरका सामना करना पड़ा उसी दौरान अर्श्रिया के कप्तान के द्वारा कि अज olmasा है सराप का पेक हाथ में लेकर और हमारी च।फी होती हैальном देशकी जो टौफी यह जा एक तो चृफी आने के सभी तेशोंकी निज़न तिकी रहती हैं sis हमारे देश किकतान कि उस टौफी को क्यूम कर मातें से लगा उसका सम्मान करते हैं वहीं हमारे हिंदुस्तान में जब आश्टिलिया की टिम खेलने आई थी तो सराप का पैक हाथ में लेकर उस टॉपी पर रखकर लखें गुए थे इसी से नारज होकर केसब देव ने आश्टिलिया कप्तान को आतंगवादी कहाए और कहाए असे आतंगवादी के खिलाब तुरंत कारवाई होनी चाहिए और आज बननादेवी में उनका खिलाब परात्राथे बिस्तार दिया है देखते क्या करभए होती है और हमारे पीच बने गुए हैं इस समय बिच्चाचार ब्रुदि के राश्टी अद्दक्ट केसब दीज और जानकारी करते हैं क्या है पूरा मामरा देखते रही है क्रंदकारी खबर विस्तार से वह आतंकवादी है मेरी मेजरों में उसने भारत के जान मंत्री जी के द्वारा की गई कोफी का अपने प्यरों के नीचे दबादर के भूर अकुमान किया है भारत तो हिंदिस्तान के देश लासियों का वह तो ही भूर मिंदा के साथ अकुमान गुआ है इससे कौन संबान को है ऐसे आतंकवादी के खिराब हमें तैनी किया भी नहीं किया है तो हमाने तैनी के पूरे आस्टेलिया को खिलाब या कप्तान के आतंकवादी मानते है आप देश से मतलब नहीं है देश कोई आतंकवादी नहीं होता उस देश में कुछ लोग रहने वाले आतंकवादी मान सकता ही होते है और यह मुझे उस आतंकवादियों का ही बात लगता है तो इस तरह का क्राप लगा है